नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Today Talk के इस वीडियो में। आज Today Talk में हम बात करेंगे Rajasthan NHM CHO recruitment 2020 को लेकर। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में सरल भाषा में इस वैकेंसी के बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। जी हां दोस्तों, राजस्थान गवर्नमेंट ने बड़ी वैकेंसी निकाली है NHM CHO की पोस्ट पर। सबसे पहले हम समझ लेते हैं NHM का मतलब क्या है। NHM का मतलब होता है नेशनल हेल्थ मिशन, और ये वैकेंसी नेशनल हेल्थ मिशन के तहत CHO के पद के लिए है। CHO का मतलब होता है community health officer. Community health officer post name इस वैकेंसी के अंदर रहेगा। ये एक कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे वैकेंसी है। इसके बारे में भी आगे मैं इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूँ कि कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस क्या होता है। इसके अंदर एक ब्रिज कोर्स का प्रोग्राम रखा गया है। ये किसको करना है किसको नहीं करना है ये भी आगे मैं आपको बता दूंगा। पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स को लेकर। तो इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो 2 सितंबर से लेकर 16 सितंबर तक आप भर सकते हैं। 16 सितंबर इसकी लास्ट डेट है। जो फीस है एप्लीकेशन फ़ीस वो आप 16 सितंबर तक डिपॉजिट करवा सकते हैं। बात करें एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम डेट को लेकर, तो एडमिट कार्ड और एग्ज़ाम डेट जब आएगी तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो अच्छी बात है, नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। अब हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फ़ीस को लेकर। तो जनरल ओबीसी के लिए चार सौ रुपये है और नॉन क्रीमी लेयर ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये, एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये है, पीएफ और फीमेल डिवोर्सी के लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रखी गई है। एप्लीकेशन फ़ीस आप debit card, credit card, net banking, e challan, SBI collect से डिपॉजिट करवा सकते हैं। जॉब लोकेशन की हम बात करें तो ऑल ओवर राजस्थान में आपको कहीं भी इसकी पोस्टिंग मिल सकती है। राजस्थान से बाहर किसी को भी पोस्टिंग नहीं मिलेगी। एज लिमिट की हम बात करें तो आपकी एज 1 जनवरी 2021 तक 18 वर्ष से लेकर 45 वर्ष तक होनी ज़रूरी है। इसके बाद हम बात करें नंबर ऑफ पोस्ट की, तो इसमें काफ़ी अच्छी भली पोस्टें हैं। 6300 पोस्ट इसमें टोटल है और ये अच्छी वैकेंसी है, काफ़ी बड़ी वैकेंसी है। अब हम बात कर लेते हैं इस वैकेंसी के बारे में। इसकी पोस्ट है कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की। कैटेगरी वाइज जो वैकेंसी डिटेल है वो आप जान लीजिए। इसके अंदर नॉन टीएसपी एरिया के लिए 5369 पोस्ट है टोटल, जिसमें जनरल की 1189 पोस्ट है, ओबीसी के लिए 1101 पोस्ट है, एससी के लिए 839 पोस्ट है, एसटी के लिए 629 पोस्ट है, एमबीसी के लिए 262 पोस्ट है।
ईडब्ल्यूएस के लिए 525 पोस्ट है। आगे आता है टीएसपी एरिया, तो टीएसपी एरिया के कैंडिडेट्स के लिए 1041 पोस्ट है टोटल, जिसमें से जनरल की हम बात करें तो 521 पोस्ट है, ओबीसी की पोस्ट इसमें नहीं है, एससी की 52 पोस्ट है, एसटी की 468 पोस्ट है, एमबीसी की पोस्ट नहीं है, ईडब्ल्यूएस की पोस्ट भी इसमें नहीं है। पे स्केल की हम बात करें तो यहाँ 15,000 है, इसकी जगह आप 25,000 कर दीजिए। 25,000 मंथली इसकी सैलरी आपकी रहने वाली है, काफ़ी अच्छी सैलरी है 25,000। आगे हम बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, तो कैंडिडेट्स का या तो बीएससी इन कम्युनिटी हेल्थ या फिर नर्स जीएनएम या बीएससी अगर आपने कर रखा है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही अगर आपने आयुर्वेदा प्रैक्टिशनर का कोर्स बीएएमएस कर रखा है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप इसके लिए अप्लाई कैसे करें, तो ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, उसके ऊपर जाना है आपको और 16 तारीख से पहले आपको अप्लाई करना है। अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इस इसमें आपको ऑफलाइन एग्ज़ाम देना है और आपका इंटरव्यू होगा और उसके बाद में आपको पोस्टिंग दे दी जाएगी। अब यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको समझनी है। इसके अंदर एक सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स रखा गया है, तो वो मैं आपको अच्छे से बताना चाहूँगा कि कौन से स्टूडेंट्स को सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स करना है। यहाँ आप देख लीजिए कि जिसने बीएससी इन कम्युनिटी हेल्थ में डिग्री कर रखी है उसको इस कोर्स को करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बीएससी इन कम्युनिटी हेल्थ जिसने कर रखा है उसको डायरेक्ट पोस्टिंग दे दी जाएगी। लेकिन जिन बच्चों ने जीएनएम और बीएससी कर रखा है या फिर बीएएमएस कर रखा है तो ये सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स करना कंपलसरी है, इसके बिना आपको पोस्टिंग नहीं मिलेगी। ये बात I hope आपको समझ में आ गई है। अब हम बात कर ले कर लेते हैं कि ये कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस क्या है। तो आपको इसके लिए एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा जो कि फाइव इयर्स के लिए होगा। फाइव इयर्स के लिए आपको एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना है और ये कॉन्ट्रैक्ट रहेगा पाँच लाख रुपए का। पाँच लाख रुपए का ये कॉन्ट्रैक्ट रहने वाला है। आपसे एक बॉन्ड है वो भरवाया जाएगा जिसमें पाँच लाख की रकम होगी। अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करते हैं, आप इसका जो ब्रिज कोर्स है वो करना शुरू करते हैं, उससे पहले आपको एक बॉन्ड लिख कर देना पड़ेगा पाँच लाख का कि ये नौकरी मैं पाँच साल के लिए करूँगा। अगर मैं ये नौकरी पाँच साल से पहले छोड़ देता हूँ तो ये पाँच लाख रुपए गवर्नमेंट को जमा करवाऊँगा। तो ये बाउंडेशन है, ये रखी गई है इस नौकरी के लिए। तो जो स्टूडेंट इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो पहले इसके ऊपर डिस्कस कर ले, विचार विमर्श कर ले, अपने पेरेंट्स से बात कर लें कि भाई ये नौकरी है, इसके लिए पाँच लाख का बॉन्ड है वो देना पड़ेगा गवर्नमेंट को, क्योंकि पाँच लाख का एक लंबा पीरियड, पाँच जो साल का एक लंबा पीरियड है वो आपको पूरा करना ही करना है। और ये जो जॉब है ये फील्ड की जॉब है, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर को फील्ड में जाना पड़ता है और फील्ड में काम करना पड़ता है। आपने अभी देखा कि कोरोना वायरस की वजह से जो हेल्थ डिपार्टमेंट है वो कितना अस्त व्यस्त हो चुका है और उसको अभी ज़रूरत है अच्छे जो कर्मचारी है उनकी। तो आपको इस जॉब के अंदर बाहर फील्ड में भी जाना पड़ेगा, बहुत सारी मुसीबतों का भी सामना करना पड़ सकता है। तो ऐसा नहीं हो कि आप इसके लिए अप्लाई कर दें, पाँच लाख का बॉन्ड भी भर दें, आपका सिलेक्शन भी हो जाए और फिर आप दो साल तीन साल बाद इस नौकरी को छोड़ना चाहें तो आपको पाँच लाख का चूना लगे। तो ऐसा नहीं हो, आप सोच समझ कर इसके लिए अप्लाई करें। अगर आप इसके सिलेबस पे वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। और, और भी अगर आपको कोई हेल्प चाहिए इस वैकेंसी को लेकर तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो आप फीडबैक भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए और लाइक करें। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching my YouTube channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।